इंडियन प्रीमियर लीग में इस बार खजानों के मुंह खोल दिए गए हैं। इतना पैसा, इतना पैसा, आप इसका अंदाजा लगा लें कि mitchal starc और pat cummins को इतना पैसा दिया गया है कि वो पाकिस्तान सुपर लीग की लाहौर कलंदर जो लगातार दो पाकिस्तान सुपर लीग जीती है और डिफेंडिंग चैंपियन भी है, जितनी मालियत की वो है वो अकेले एक एक खिलाड़ी खरीद सकते हैं, बल्कि उससे भी कम मालियत में बिकी थी लाहौर कलंदर्स की टीम। तो कमाल मतलब बोली लगी और जो पैसा दिया गया है वो ipl की हिस्ट्री का सबसे ज्यादा पैसा दिया गया है। और कुछ ऐसे नाम भी हैं, आपने ये सुने होंगे कि बहुत पैसा दे, कुछ ऐसे दो बड़े नाम हैं जिनको बहुत कम पैसों में भी खरीद लिया गया है। ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जो मैं आपको इस व्लॉग में बताऊंगा। मगर सबसे पहले ज्यादा पैसों वालों की बात करते हैं भाई, जो सबसे ज्यादा कमाऊ क्रिकेटर होगा इस इंडियन प्रीमियर लीग का वो mitchal starc हैं, ऑस्ट्रेलवी। अगरचे वो काफी लंबे अरसे के बाद ipl में खेल रहे हैं, मगर कलकत्ता नाइट राइडर ने, मैं कहता हूँ, खजाने के मुंह खोल दिए उसके लिए। बड़ी एक अच्छी बोली के ऊपर इनकी बहस भी चली एक दूसरी फ्रेंचाइज की, जो मैं डिटेल आपको बताऊंगा। मगर सबसे पहले बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया कैप्टन pat cummins की। pat cummins जो हैं पूरे वर्ल्ड कप में शायद उस तरह से नहीं रहे, मगर जो फाइनल था ना, उन्होंने कमाल स्ट्रेटजी के साथ उन्होंने बॉलिंग की और खूब नाम कमाया और एक बड़े अच्छे कप्तान के तौर पर वो सामने आए। खैर पहले भी थे, मगर फाइनल में कमाल किया उन्होंने। और उनके साथ travis head को भी उसी टीम में रखा है जिस टीम में pat cummins हैं। और travis head की प्राइस बहुत कम रखी गई है as compare to Pat Cummins, ये एक खास बात है। तो दोनों को सनराइजर्स हैदराबाद ने चुना है, pat cummins को चुना है 20.50 करोड़, बीस अशारिया पचास करोड़। आप इसका अंदाजा कुछ ये भी लगा दीजिए, इंडियन रुपीस हैं, पाकिस्तानी रुपीस नहीं है। आप इसका अंदाजा इस तरह से भी लगा सकते हैं कि एक इंडियन रुपीस लगभग साढ़े तीन पौने चार रुपए, 3.7 शायद पाकिस्तानी रुपीस के बराबर बनता है। आप इसको मतलब साढ़े तीन से जरब दे लें और पाकिस्तान का यानी बन जाएगा कोई सत्तर अस्सी करोड़ बन जाएगा। तो इतना है ये जो pat cummins ऑस्ट्रेलियाई कप्तान जो हैं हैदराबाद सनराइजर्स, उनको सिर्फ एक ipl का एडिशन खेलने पे इतना देंगे। मगर साथ ही travis head को उन्होंने 6.80 करोड़ इंडियन रुपीस में, again Indian rupees, Indian rupees और इंडियन रुपीस, क्योंकि बहुत बड़ा डिफरेंस है Indian rupees value versus Pakistan rupees value. तो travis head जो कि ipl, जो कि वर्ल्ड कप फाइनल के हीरो थे और इसके अलावा वो टेस्ट चैंपियनशिप के भी हीरो हैं फाइनल के, उनको 6.80 में खरीदा है। एक धमाकेदार किस्म के बल्लेबाज हैं, ओपन करते हैं और टी ट्वेंटी में तो मतलब वो वनडे को टी ट्वेंटी बना के खेलते हैं तो टी ट्वेंटी में क्या ही कमाल करेंगे। तो उनको भी सनराइजर्स हैदराबाद ने लिया मगर 6.80 में। मगर एक बहुत अच्छी जो उन्होंने एक विन की है वो है वनिंदु हसरंगा, श्रीलंका के, मैं उनको ऑलराउंडर मानता हूं और एक अच्छे ऑलराउंडर हैं। उनको उन्होंने 1.5 करोड़ यानी 1.5 करोड़ इंडियन रुपीस में उनको उन्होंने बोली में लिया है। तो ये एक बहुत अच्छी मतलब हैदराबाद सनराइजर्स की एक अच्छी अचीवमेंट है कि यार वनिंदु हसरंगा को बेस प्राइस पे लिया उन्होंने। डेरल मिचेल जो हैं वो चेन्नई सुपर किंग माही की टीम में है, डैरिल मिचेल न्यूजीलैंड के। मैं आऊंगा mitchal starc के ऊपर जो आप बेसिकली जानना चाहेंगे, और एक और ऐसा खिलाड़ी जो सस्ते में कैसे चला गया, rachin ravinda की बात है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मगर सी एस के ने, चेन्नई सुपर किंग ने, धोनी की टीम ने जनाब चौदह करोड़ रुपए में डैरिल मिचेल न्यूजीलैंड के जो बैटर हैं उनको लिया। यार इतना पैसा मतलब डैरिल मिचेल के ऊपर लगा रहे हैं, चौदह करोड़ रुपए, ठीक है बहुत अच्छे बल्लेबाज हैं, मगर यार चौदह करोड़ रुपए ह्यूज अमाउंट। rachin ravinda जो मुझे लगता है कि बड़े प्रॉमिसिंग हैं, बॉल भी करते हैं, फील्डिंग में भी और बैटिंग में तो वर्ल्ड कप में उन्होंने कमाल किया है, उनको सीएसके ने खरीदा है वन पॉइंट एट जीरो करोड़ में। मैं आपको एक बात बता दूं, माही की सोच क्या है, महेंद्र सिंह धोनी, ये नहीं कि मैं उनकी दिमाग में घुस घुसा हुआ हूँ इसलिए मुझे पता है, मैंने चूंकि उनकी कई बार स्टेटमेंट सुनी है, तो वो उन खिलाड़ियों को प्रेफरेंस देते हैं जो प्रेशर कंडीशन में अच्छा खेलते हैं, जो अपने नर्व को स्ट्रॉन्ग रखते हैं, वो चाहे इंडियन क्रिकेटर हों वो चाहे फॉरेन क्रिकेटर्स हों, तो वो उनको लेते हैं। वो बहुत बड़े बड़े नाम की तरफ मतलब उनकी सजेशन नहीं होती है। मैं सीएसके का माइंडसेट बता रहा हूँ क्योंकि CSK mindset is Dhoni mindset actual में। अच्छा जी, अब स्टार्क के ऊपर आते हैं। कलकत्ता नाइट राइडर ने जो उनको लिया है, गुजरात टाइटंस के साथ इनकी टसल चली थी, मगर बैकआउट कर गए थे गुजरात टाइटन 24.75 इंडियन करोड़ पर, और कलकत्ता नाइट राइडर ने चौबीस इशारिया पचहत्तर यानी 24.75 करोड़ के ऊपर जो है वो बिड विन की है। मतलब चौबीस यानी पच्चीस करोड़ इंडियन रुपीस पाकिस्तानी आप तकरीबन मतलब एक अरब के पास पास एक माह का लगभग ipl है और उसमें वो कमा लेंगे। mitchal starc पांच बरस के बाद दोबारा से कलकत्ता कलकत्ता नाइट राइडर्स में वो खेलेंगे। एक लंबे टाइम से वो ipl खेले ही नहीं थे, कुछ उनकी फिटनेस को लेकर था, कुछ वो खुद नहीं खेलना चाह रहे थे क्योंकि वो टेस्ट में अपने आप को फिट रखना चाह रहे थे, क्योंकि टेस्ट चैंपियनशिप वगैरह का वो सब मसला था और वर्ल्ड कप भी था, तो वो नहीं खेल रहे थे। अब आए हैं तो क्या कमाल आए हैं, इतने लंबे अरसे के बाद आए हैं और सबसे महंगे बन के आए हैं, तो ये एक खास बात है। और इनकी टीम में रसल है, जेसन रॉय हैं, गुरबाज हैं और सुनील नारायण हैं, ये कलकत्ता नाइट राइडर में हैं, ये वो क्रिकेटर्स हैं। तो दोस्तों सबसे महंगे जो हैं वो mitchal starc हुए हैं, सबसे महंगे, अच्छे बॉलर है इसमें कोई शक नहीं है, मगर इतने महंगे, इतने महंगे कि अब मतलब हैरान है। अच्छा, एक और खास चीज जो बहुत से लोगों को पता होगी, कईयों को नहीं भी पता होगी, कि इन रुपीस पे जो सॉरी इन क्रिकेटर्स के ऊपर जो उनको मनी दी जाती है उस पर टैक्स डिडक्शन भी होती है और ठीक ठाक होती है। अगर इंडियन क्रिकेटर है तो सिर्फ टेन परसेंट टैक्स देगा जो भी उनको पैसे मिलेंगे, मगर अगर कोई फॉरेन फॉरनर है तो वो ट्वेंटी परसेंट टैक्स डिडक्शन होगा उनका, तो वो टैक्स डिडक्शन के बाद उनको अमाउंट दी जाएगी। तो ये आप रखिएगा, पूरे का पूरा चौबीस इशारिया पचहत्तर इंडियन करोड़ उनको नहीं मिलेंगे, टैक्स डिडक्ट होगा उसके बाद उनको पैसे मिलेंगे। तो ट्वेंटी परसेंट टैक्स डिडक्शन भी इसके ऊपर होना है, तो उसके बाद मिलेंगे। अगरचे बोली में देखा जाए तो बज़ाहिर शायद वो सबसे महंगे बन जाते हैं, मगर टैक्स डिडक्शन के बाद उनको अमाउंट इतनी नहीं मिलेगी। बट अगेन मतलब हेडलाइंस गेन की हैं mitchal starc ने कि भाई इंडियन प्रीमियर लीग के अंदर कोई महंगा क्रिकेटर भी क्या है हिस्ट्री का, और खूब बिका है दोस्तों। और मैं इसका कंपैरिजन नहीं करूँ करूँगा फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से पीएसएल के प्लेयर्स कितना लेते हैं और ipl के ये इतना महंगा कैसे बिक गया है, क्योंकि पीएसएल में तो मतलब ये पास पास ही नहीं है, कोई कंपैरिजन बनता नहीं है एक्चुअली में, तो इसलिए मैं करता भी नहीं हूँ इसके ऊपर। हाँ, क्रिकेट क्वालिटी के ऊपर आप बात कर सकते हैं, इनमें से बेशतर क्रिकेटर, बेशतर तो नहीं, कुछ क्रिकेटर्स ऐसे हैं जो खेल रहे हैं, जैसे जेसन रॉय हैं वो खेल रहे हैं पीएसएल, मगर वो नाम नहीं है जो ipl के अंदर है। ये एक सच बात है और हमें मानना चाहिए इस बात को। जो बड़े-बड़े नाम ipl खेलना चाहते हो, क्यों नहीं खेलना चाहते? मतलब अगर हम में से कोई क्रिकेटर होता, हमारे पास ऑप्शन होती, तो हम भी क्यों नहीं, मतलब जहाँ ज़्यादा पैसा मिल रहा है प्रोफेशनल क्रिकेटर है उधर ही जाएंगे। उसके लिए अगर आपको पीएसएल के थोड़े पैसे छोड़ने भी पड़े तो मतलब कोई बुरी डील नहीं है। तो इसलिए भाई जहाँ, जहाँ पैसा है वहाँ पे प्रोफेशनल क्रिकेटर जाएगा और इसलिए कंपैरिजन नहीं बनता ipl का, ना सिर्फ पीएसएल बल्कि किसी भी लीग के साथ फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से। एक आईएलटी शुरू हो रही है मगर उसमें भी इतना बहुत, बहुत डिफरेंस है ipl और आईएलटी के, आ, मतलब जो क्रिकेटर्स को पैसे मिलते हैं उस, उस हवाले से थोड़ा डिफरेंट है उसमें। तो दोस्तों ये है ipl के महंगे खिलाड़ी। और आपको क्या लगता है कि क्या इतना, इतना पैसा भरने के बाद केकेआर और सनराइजर्स हैदराबाद इनको कुछ मिल पाएगा ipl के अंदर? क्या वो कुछ अचीव भी कर लेंगे इन महंगे तरीन क्रिकेटर्स के साथ? आप अपनी राय कमेंट के सूरत में जरूर बताइएगा और मेरी तरफ से अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।